आज मैं आपको बताऊंगा कि digimail क्या होता है, digimail कैसे यूज़ किया जाता है और अगर आप digimail का password भूल जाते हैं तो आप उसको कैसे reset करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। digimail एक professional आईडी है सभी csc सेंटर्स के लिए। जितने भी csc सेंटर्स होते हैं उन सबको एक digimail id दी जाती है जो कि एक professional email आईडी होती है। इसी के थ्रू csc से कांटेक्ट किया जाता है। csc जितने भी ईमेल्स नोटिफिकेशन सेंड करता है वो digimail पर ही सेंड करता है। जब आप csc के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको पहले digimail मिलता है, उसके बाद digimail में आपको csc id और password दिया जाता है। तो अगर आप csc use करते हैं तो आपको digimail के बारे में पता होना चाहिए। तो digimail use करने के लिए आप अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे mail dot digimail dot in। इसके बाद आप अपना यूज़र नेम और password डालेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। digimail में आपको mail, contacts, calendars and task के ऑप्शन दिए गए हैं। मेल में आपको inbox, sent, draft, junk, trash के ऑप्शन दिए गए हैं। अगर आपको कोई भी ईमेल सेंड करना है तो आप न्यू मैसेज पर क्लिक करेंगे। टू में आप एक ईमेल आईडी डालेंगे जिसको आप ईमेल सेंड करना चाहते हैं। सीसी में आप एक दूसरी ईमेल आईडी डालेंगे जिसको आप ये ईमेल सेंड करना चाहते हैं। सब्जेक्ट में आप अपना सब्जेक्ट टाइप कर देंगे और इसके बाद यहाँ पर आप अपना ईमेल टाइप करेंगे। इसमें आपको बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन सभी ऑप्शंस दिए गए हैं और साथ ही आप यहाँ पर कोई अटैचमेंट भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको कोई इमेज ऐड करनी है तो यहाँ पर क्लिक करके आप इमेज ऐड कर सकते हैं और अगर आपको कोई और फाइल या लिंक ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ सेंड पर क्लिक करेंगे तो आपका ईमेल सेंड हो जाएगा आपकी इसी professional email आईडी से। gmail और दूसरी फ्री मेल सर्विसेज को csc इसलिए यूज़ नहीं करता क्योंकि वो safe और secure नहीं होती है। इसलिए जब आप csc के लिए अप्लाई करते हैं तो पहले csc आपको एक प्रोफेशनल और secure email आईडी देता है। इसके बाद उसी ईमेल आईडी में आपको आपका csc id और password सेंड किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हमारी csc id है और ये csc password है जो कि digimail में ही सेंड किया गया है। कभी अगर आप अपने csc का password भूल जाते हैं तो उसको reset करने के लिए भी आपको digimail में ही लॉगिन करना पड़ेगा। इसमें आपको एक लिंक मिल जाएगा इस तरीके से और इस पर क्लिक करके आप अपने password को दोबारा से सेट कर सकते हैं। जितने भी ईमेल्स आपके पास आते हैं वो आपको इनबॉक्स में मिलेंगे, जो आप सेंड कर देते हैं वो आपको सेंट में मिलेंगे, जो आप सेव करते हैं वो आपको ड्राफ्ट में मिलेंगे और जो जंक स्पैम ईमेल्स आएंगे वो आपको जंक में मिलेंगे, जो आप डिलीट कर देंगे वो आपको ट्रैश में मिलेंगे। इसके बाद है यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स, यहाँ पर आप एक कॉन्टैक्ट्स की लिस्ट बना सकते हैं। इसके बाद है कैलेंडर, इसमें आप कैलेंडर देख सकते हैं और आप डेट के हिसाब से कोई भी टास्क यहाँ ऐड कर सकते हैं, जिसके लिए आप टास्क पर क्लिक करेंगे। यहाँ न्यू टास्क पर आप क्लिक करेंगे, सब्जेक्ट डाल देंगे, लोकेशन डाल देंगे, प्रायोरिटी आप चूज कर लेंगे, आपको ये काम बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी है या कम ज़रूरी है। यहाँ पर आप स्टेटस चूज कर लेंगे, प्रोग्रेस में है या फिर कंप्लीट हो गया है, कितना परसेंट कंप्लीट हो गया है।
इसके बाद आप यहाँ पर अपना टास्क टाइप करेंगे, जो भी आपको काम करना है। यहाँ पर आप अपने टास्क की भी एक लिस्ट बना सकते हैं। कंपोज पर क्लिक करके आप एक ईमेल सेंड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया है। और राइट साइड में यहाँ लॉग आउट पर क्लिक करके आप इससे बाहर आ जाएंगे। नेक्स्ट टाइम कभी भी आप टाइप करेंगे mail dot digimail dot in, अपना user id password डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर आप अपने digimail का पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप रीसेट कैसे करेंगे। इसके लिए आप टाइप करेंगे register dot C S C dot G O V dot in. इसके बाद आप यहाँ माई अकाउंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपनी csc id डालनी होगी। यहाँ पर आप चूज कर लेंगे आपके पास कौन सी डिवाइस है, फिंगरप्रिंट है या इरिज है। इसके बाद यहाँ पर आप ये कैप्चा फिल कर दीजिए और यहाँ इसको कंफर्म करेंगे और सबमिट कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर टिक करेंगे और स्टार्ट कैप्चर पर क्लिक करेंगे, आपकी डिवाइस एक्टिवेट हो जाएगी। आपको अपना फिंगर रखना होगा, आपके फिंगर को वैलिडेट किया जाएगा। इसके बाद आपका अकाउंट आपके सामने आ जाएगा। इसमें आप यहाँ अकाउंट सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। कौन सा पासवर्ड आप चेंज करना चाहते हैं, csc password या digimail password आप चूज कर लेंगे। हम digimail यहाँ पर चूज कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड डालना होगा और उसको कंफर्म करना होगा। इसके बाद आप अपडेट digimail password पर क्लिक करेंगे तो आपका digimail password सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। तो कभी भी अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो आप यहीं से उसको चेंज कर सकते हैं।